जय श्री राम। दोस्तों, भोग का कारक ग्रह, लक्ष्मी का कारक ग्रह, धन का कारक ग्रह शुक्र 23 अक्टूबर से 16 नवंबर के बीच नीच होने जा रहा है। जहाँ ये नीच शब्द सुना जाता है ना, वहाँ पे दिमाग में आ जाता है कि भाई अब आगे क्या होगा, एक एक फियर, एक भय का माहौल बन जाता है कि कहीं ये समय हमारे लिए बहुत ज़्यादा ख़राब ना हो। आज इस वीडियो में हम क्या करेंगे, 12 लग्नों पर इसका क्या असर पड़ेगा, और इतना घबराने की ज़रूरत है नहीं, इसके साथ कुछ एडवांटेजेस भी जुड़ी हैं जो आप शुक्र नीच होगा उस उसके साथ, वो हम डिस्कस करेंगे और जानेंगे उसका क्या प्रभाव अलग-अलग लग्नों पर पड़ने वाला है। तो और विलंब न करते हुए आइए आरंभ करते हैं आज की यात्रा को। सबसे पहले तो जैसा कि सदैव मैं कहता हूँ, और ये बात आपको हमेशा ध्यान में रखनी चाहिए कि जब कभी भी गोचर के ऊपर कोई भी वीडियो देखें तो कुछ बातों को अपने दिमाग में रखें। पहले ये कि जिस ग्रह के गोचर की बात हो रही है वो अभी कितना बली या निर्बल है। जैसा कि मैंने कहा शुक्र नीच होने जा रहा है, तो अभी कोई फ़िलहाल उसकी स्थिति बहुत अच्छी मानी नहीं जाएगी। दूसरी बात ये देखिए कि कुंडली में ग्रह का वेध हो रहा है कि नहीं। वो कैसे होता है आने वाली वीडियो में मैं फिर बताऊंगा, जब मैं चंद्र राशियों को कवर करूंगा कि 12 राशियों पर शुक्र के गोचर का क्या असर है। इसके अलावा जन्म कुंडली में आपके ग्रह कैसे बैठे हैं, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, उसके बिना गोचर देखना इतना ज़्यादा फलदायी नहीं होता है। मेरा कहने का मतलब है कि आपने देखा होगा सेम तरह का गोचर अलग-अलग व्यक्तियों पर अलग-अलग प्रभाव डाल रहा होता है। उसका कारण ये है कि हर एक की कुंडली में लग्न सेम होने के बावजूद ग्रहों की स्थिति अलग-अलग होती है। एंड एंड में अभी आपकी दशा क्या चल रही है वो भी गोचर पर असर डालता है। तो इन चार फैक्टर्स को दिमाग में रखते हुए फिर गोचर पे चलना चाहिए और जानना चाहिए कि गोचर क्या फल दे सकता है। तो शुरू करते हैं मेष लगन से। मेष लगन की पत्रिका कुछ इस तरह से नज़र आती है। अगर आपके अपर मिडिल बॉक्स में एक लिखा है तो हम यहाँ पर आपकी बात कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हमने ध्यान दिया तो आज, या यूँ कहूँ कि 23 अक्टूबर से 16 नवंबर के दरमियान जो ग्रहों की स्थिति रहेगी वो कुछ कुछ इस तरह रहेगी जैसा कि अभी आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। अब इसका क्या प्रभाव नेटिव पर आ सकता है? सबसे पहले तो ये देखिए, धन भाव का स्वामी शुक्र बनता है इस कुंडली में, जो छठे भाव में गोचर कर रहा है। दिमाग में ये आता है कि छठे दूसरे का स्वामी छठे में चला जाए तो स्थिति को खराब करेगा। ऐसा सभी चीज़ों पर अप्लाई नहीं होता है। ये स्थिति पैसे के लिहाज से बहुत अच्छी है। धन भाव का स्वामी या अर्थ भाव का स्वामी अर्थ त्रिकोण में ही बैठा है और वो लगन के स्वामी मंगल को देख रहा है। इस वजह से इस पीरियड में हम कह सकते हैं कि धन धन प्राप्ति के, धनागमन के योग है।
इसके साथ साथ क्योंकि मकर राशि में बैठा शनि चौथे भाव को देख रहा है और चौथे से चौथे में सूर्य बैठा है, इस वजह से पारिवारिक क्लेश की संभावना बनी हुई है। थोड़ा ध्यान रखिएगा कि आपसी तालमेल ना बिगड़े, परिवार में क्लेश ना हो। दूसरे भाव में राहु भी है, इस वजह से वाणी पर भी ध्यान देने की आवश्यकता है। यदि यहाँ पर एक चीज़ आप और नोटिस करें तो लगन का स्वामी मंगल सप्तम भाव, जो कि मैरिड लाइफ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है, और सेवन्थ लॉर्ड दोनों को देख रहा है। न केवल इतना, सेवन्थ हाउस में एक नीच का ग्रह है और सातवें का स्वामी भी नीच का है। इस वजह से पत्नी की सेहत का विशेष ध्यान रखें और उनके साथ तालमेल का भी ध्यान रखें। वैवाहिक जीवन में तनाव उत्पन्न हो सकता है यदि इस अवधि पर आपने ध्यान नहीं दिया तो। अब बात करते हैं Vrishabha Lagna की। Vrishabha Lagna में पत्रिका कुछ इस तरह से नजर आने वाली है इस महीने, आ, या मैं फिर डेट बोलूँगा 23 अक्टूबर से लेकर 16 नवंबर के बीच। यहाँ पर अगर आप ध्यान दें तो लग्न का स्वामी पंचम भाव में नीच हो रहा है और उसको मंगल देख रहा है। पंचम भाव आ, प्रेम संबंधों का है और प्रेम संबंधों के भाव में लगन के स्वामी का नीच होना, मंगल की वहाँ पर दृष्टि आना, ये दिखाता है कि प्रेम संबंधों में खटास रह सकती है। आपको अपनी लव लाइफ के ऊपर ध्यान देने की ज़रूरत है। इस अवधि में जिनके साथ भी आपके प्रेम संबंध है वहाँ से अगर कुछ कड़वा सुनने को मिले तो सब्र रखिएगा, आने वाला वक्त दोबारा बेहतर हो जाएगा। प्रतियोगिता के लिए अच्छा समय है। इसका कारण क्या है कि पंचम का स्वामी छठे भाव में, छठे भाव का स्वामी पंचम भाव में है और वो लग्नाधिपति भी है। आ, ऐसी स्थिति में एजुकेशन से ज़्यादा या यूँ कहूँ कि कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स और परफॉर्मेंस के लिए अच्छा है, फोकस करने के लिए टाइम अच्छा नहीं है और संतान चिंताएँ भी रह सकती है। संतान चिंताएँ क्यों रह सकती हैं? क्योंकि पंचम का स्वामी छठे भाव में है, एक नीच ग्रह के साथ है, पंचम में एक नीच ग्रह बैठा है, मंगल उसको देखता है। तो ये कुल मिलाकर स्थिति ये दिखा रही है कि इस समय बच्चों को लेकर चिंता हो सकती है, थोड़ा ध्यान रखें बच्चों का। आगे बात करते हैं मिथुन लग्न की। मिथुन लग्न में पत्रिका कुछ इस प्रकार से नजर आएगी। यहाँ पर लग्न का स्वामी पंचम भाव में बैठा है नीच सूर्य के साथ, जो तीसरे घर का भी मालिक है। चौथे भाव में शुक्र बैठा है जो कि दिग्बली होकर बैठा है। ऐसी स्थिति में भौतिक सुखों की प्राप्ति, उसमें उसमें क्या कहें, दिमाग लगना, उसके प्रति रुझान होना, उसकी संभावना बहुत ज़्यादा है, क्योंकि चौथे भाव में एक तो पहले ही आपका शुक्र नीच का है और दूसरा लग्नाधिपति शुक्र की राशि में नीच सूर्य के साथ है। तो संभावनाएँ पूरी बनी हुई है कि भौतिक सुखों की तरफ आपका रुझान बढ़े, मेटेरियलिस्टिक गेन के लिए आप चाहें। ध्यान की कमी होगी। ध्यान की कमी होने का कारण ये है कि लग्नाधिपति पंचम में अगर कमज़ोर हो जाए तो फोकस करने में दिक्कत आती है उस अवधि में। जहाँ तक शुक्र की बात है, शुक्र से उसका राशि परिवर्तन है, तो चौथे पांचवें का राशि परिवर्तन होना वैसे एक raj yog होता है, इसको बेहतर माना जाता है, पर दोनों क्योंकि वहाँ पर नीच ग्रहों का प्रभाव है तो इतना ज़्यादा नहीं होगा।
इसके अलावा सेहत का विशेष ध्यान रखें। देखिए, मंगल इस लग्न के लिए अच्छा ग्रह नहीं होता और वो अपनी चौथी दृष्टि से लग्न को और आठवीं दृष्टि से लग्नाधिपति को देख रहा है। न केवल इतना, आपके लग्नाधिपति को शनि भी देख रहा है। आप तो ये ये स्थिति मंगल और शनि की लग्नाधिपति पर दृष्टि, नीच सूर्य के साथ उसका बैठना, सेहत पे ध्यान देने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट समय है। लाइफस्टाइल सही रखिएगा, वरना इस अवधि में बीमार होने के योग बन सकते हैं। आगे बात करते हैं कर्क लगन की। कर्क लगन की पत्रिका में क्या खूबी होने वाली है इस बार? उनकी कुंडली में चौथे भाव का स्वामी तीसरे में बैठा है, जो ये दर्शाता है कि मित्रों से हानि होने के योग है। तीसरे भाव में नीच का ग्रह होना, तीसरे के स्वामी का नीच ग्रह के साथ होना, दोस्तों के साथ बैठिए ज़रूर, लेकिन वहाँ पर्स थोड़ा लेट खोलिए या दोस्तों को उधार देने से थोड़ा बचिएगा। देते हैं तो इस आशा के साथ या इस सोच के साथ दीजिए कि ये पैसा वापस नहीं आएगा। इसके अलावा माँ की सेहत का विशेष ध्यान रखें, क्योंकि इस अवधि में चौथा भाव जिससे माँ का विचार किया जाता है, वहाँ पर एक नीच ग्रह चल रहा है, माँ का मार्केश चल रहा है माता के भाव से, और न केवल इतना, चतुर्थेश नीच का है तीसरे भाव में अपने से द्वादश जाकर, इसलिए थोड़ा ध्यान रखिएगा। अगर मदर की हेल्थ में थोड़ा भी ऊपर नीचे लगता है तो पूरे प्रिकॉशन लेने की कोशिश कीजिएगा। बदलाव की नींव रखी जा सकती है इस समय। ऐसा दिखता है कि कोई ऐसा नया काम जो आगे चलकर आपको बहुत फ़ायदा दे, उस काम की नींव रखने का ये सही समय है। तो आपके जो प्लान्स हैं, जो आपकी दोस्तों से बात हो रही है, अगर कुछ नया करना चाह रहे हैं और ये अवधि का वेट हो रहा था, तो अब बेहतर टाइम है इसको एग्जीक्यूट करने का या इसकी शुरुआत करने का। आगे देखते हैं, सिंह लगन की बात करते हैं। सिंह लगन में लग्नाधिपति तीसरे भाव में नीच हुआ है, साथ में उसके बुध है जो कि धन भाव का स्वामी है। अब इसका क्या फल हो सकता है? इसका फल यह है कि आपका धन के प्रति जो रुझान है या एफर्ट है कि पैसा होना चाहिए, पैसा कमाना है, वो थोड़ा बढ़ने वाला है। आप ज़्यादा एफर्ट करेंगे टू गेन मनी। क्यों? क्योंकि धनाधिपति तीसरे भाव में, पराक्रम भाव में धनाधिपति के साथ है, लग्नाधिपति। तो ऐसी स्थिति में उसके योग बनते हैं। सेकंड हाउस में वीनस बैठा है, जो कि अगेन शुक्र क्योंकि कारक है धन का, भोग का, लक्ष्मी का, तो वो भी प्रभाव डाले। एक बात और बता दूं कि धन का कारक शुक्र और गुरु दोनों को माना जाता है। शुक्र उस धन की विलासिता को रिप्रेजेंट करता है और गुरु धन के अकुमुलेशन यानी उसके जुड़ाव को। आगे देखते हैं, कार्य क्षेत्र में रुकावट आने के योग है। उसका कारण ये है कि राहु केतु एक्सेस मेरे दशम में बनी ही हुई है और दसवें घर के स्वामी पर भी अब राहु की दृष्टि आ जाएगी जैसे ही राहु शिफ्ट हो जाएगा वहाँ।
तो इस वजह से कोई रुकावट, काम बनते बनते रुकना, उसके लिए तैयार रहिएगा। 16 नवंबर के बाद स्थिति थोड़ी बेहतर होगी तो इसको आप ज़्यादा ध्यान दे सकते हैं। घर में स्थिति अच्छी दिखती है, डोमेस्टिक लाइफ के लिए ज़्यादा परेशानी नहीं दिख रही है। आ, जलीय राशि का स्वामी जलीय राशि में है, शुक्र उसको देख रहा है, तो कुल मिलाकर गुरु का लगन पर दृष्टि भी ये दिखाती है कि पारिवारिक रिश्ते निभाने में ये समय अच्छा रहेगा। अब बात करते हैं कन्या लग्न की। कन्या लग्न के जातकों के लिए होने क्या वाला है कि उनका लग्नेश दूसरे भाव में और दूसरे भाव का स्वामी लगन में आने वाला है। धनेश और लग्नेश का राशि परिवर्तन बहुत अच्छा बताया जाता है। न केवल इतना, शुक्र जो कि कला का कारक है, आर्ट से जोड़ता है, ब्यूटिफिकेशन, ब्यूटी से जोड़ता है, आ, वो लग्न में आ जाएगा तो कला के क्षेत्र में रुचि बढ़ेगी, गीत संगीत ज़्यादा मधुर लगने लगेंगे, गाना और ये सारी चीज़ें ज़्यादा पसंद आने लगेंगी। हो सकता है भारत में थिएटर भी खुल जाए तो मूवी देखने का प्लान भी बन जाए, उसकी संभावना ज़्यादा है यहाँ पर। व्यसन से बचने के लिए ज़रूर ध्यान रखिएगा, क्योंकि लग्नेश की नीच ग्रह से युति और लगन में नीच ग्रह का होना ये दिखाता है कि ऐसी संगति बनने के योग है जो आपको वापस व्यसन की ओर धकेले। तो अपने ऊपर कंट्रोल रखिएगा और अगर कोई चीज़ छोड़ चुके हैं या आप उन चीज़ों से दूर हो चुके हैं तो दोबारा लिप्त नहीं होना, और अगर करते भी हैं तो कम मात्रा में करें, क्योंकि इस समय उसकी वजह से आपको परेशानी आ सकती है। एक बात और ध्यान रखिएगा, यहाँ पर मंगल लगन और लग्नेश दोनों को देख रहा है अष्टमेश होकर, तो अगर कुछ गड़बड़ की तो दिक्कत ज़्यादा बड़ी हो सकती है। इसीलिए अगली लाइन भी उससे जुड़ी है कि ड्राइविंग भी ध्यान से करनी है। पेनल्टी से तो बचना ही है, अपनी लाइफ का भी ध्यान रखना है। वैसे तो ये लाइन सभी के ऊपर सूट करती है, सभी को ड्राइविंग सावधानी पूर्वक करनी चाहिए, लेकिन इस अवधि में कन्या लग्न वालों के लिए तो विशेष ये टिप है कि भैया आप ड्राइव करते हो तो बड़े ध्यान से करना, जेब्रा क्रॉसिंग से पहले गाड़ी खड़ी करना और बाकी बातों का ध्यान रखना, क्योंकि आपको या तो पेनल्टी या आपका कार एक्सीडेंट या व्हीकल एक्सीडेंट की संभावना बनी हुई है। आगे बढ़ते हैं, तुला लग्न की बात करते हैं। तुला लग्न के लिए लग्न में सूर्य बुध बैठे हैं और बारहवें घर में शुक्र नीच का होने जा रहा है। बारहवें घर से लग्नेश का संबंध होना, दोनों में राशि परिवर्तन होना खर्चे ज़्यादा होने के योग दर्शाता है। इसके अलावा पिता की सेहत का विशेष ध्यान रखें, क्योंकि पिता भाव का स्वामी लग्न में है और पिता का कारक भी लग्न में है, सूर्य नीच का है, उस पर शनि की भी दृष्टि है, उस पर मंगल की भी दृष्टि है। तो कुल मिलाकर स्थिति ये है कि आप you know इस कुंडली में अगर आप ध्यान दें तो नवम भाव जो पिता के लिए होता है उस पर भी मंगल की दृष्टि है, तो ये स्थिति बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं है। तो फादर की हेल्थ का ध्यान रखने से फ़ायदा रहेगा। खर्चे ज़्यादा रहेंगे, त्यौहार वैसे ही आ रहे हैं तो संभावना है कि वहाँ पर खर्च हो, आ, क्योंकि शुक्र है बारहवें में तो ऐसा नहीं दिखता कि कोई बुरी जगह पे खर्च हो रहा है, थोड़ा दिल खुलेगा और ज़्यादा खर्चे होने के योग है। जीवन साथी से तनाव रहने की संभावना है, क्योंकि इस कुंडली में यदि आप ध्यान दें तो सप्तमाधिपति छठे भाव में गया है, वो लगन लग्नेश पर प्रभाव डाल रहा है। हो सकता है वो हावी होने की भी प्रयास करे, थोड़ा क्रोध ज़्यादा रहे, संभाल लीजिएगा। 16 नवंबर तक की बात है, उसके बाद स्थिति थोड़ी बेहतर हो जाएगी। आगे बात करते हैं, अब जानते हैं वृश्चिक लगन के लिए। वृश्चिक लग्न में सप्तमाधिपति ग्यारहवें घर में जा रहा है और ग्यारहवें का स्वामी बारहवें में जा रहा है। ऐसी स्थिति में जोड़ा हुआ पैसा वापस आने के योग है। कहने का मतलब यह है कि जैसे आपने एफडी करवाई हो, कहीं पैसा जोड़ा हो, वो आपको वापस रिटर्न में या यूज़ करने के लिए मिले, उसकी संभावना ज़्यादा है। इस अवधि में अगर किसी को पैसा उधार दिया हुआ था, इससे पहले दिया था और आप वापस लेना चाह रहे हैं, तो इस बार थोड़ा आ, उसके लिए तकाजा कीजिएगा, ज़्यादा जाइएगा, व्यक्ति से बात कीजिएगा कि मुझे ज़रूरत है, तो संभावना है कि इस अवधि में कुछ पैसा वापस आ जाए, तो उसके प्रयास आप चालू रखिएगा। क्रोध बढ़ने के योग है। लग्नाधिपति मंगल को अगर आप इस कुंडली में देखें, पहले तो केतु लग्न में वैसे ही चल रहा है और ऊपर से सूर्य नीच का बारहवें घर में, धनु का गुरु दूसरे घर में, थोड़ा आवेश के में आके किसी सामने वाले को उल्टा नहीं बोलिएगा, थोड़ा संभल के रहिएगा। यहाँ पर लग्नाधिपति पर शनि की भी दृष्टि आ रही है, तो उसको भी हम इग्नोर नहीं कर सकते। प्रेम प्रसंगों में लाभ मिलता दिख रहा है, उसका कारण ये है कि लग्नाधिपति पंचम भाव में मित्र राशि का चलेगा, चल ही रहा है मंगल, और पंचम अधिपति भी अपनी राशि का है। ऐसे में शुक्र ने उसको जो फाइनल टच देना है, जो कि रोमांस का कारक है, उसने उसे देख लिया, तो संभावनाएँ हैं, कुंडली में योग ऐसे दिख रहे हैं कि प्रेम प्रसंगों में सफलता मिलने के योग हैं। और अपार्ट फ्रॉम it, education के पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये अच्छा कॉम्बिनेशन है। अगर आप अपनी पढ़ाई पर फोकस करते हैं तो उसका एडवांटेज आपको ज़्यादा मिलेगा। अब बात करते हैं धनु लग्न की। धनु लग्न में वैसे तो स्थिति अच्छी चल ही रही है क्योंकि लग्नाधिपति लगन में आ गया है, धनाधिपति धन भाव में आ गया है, पर यहाँ पर दशम में नीच का शुक्र चलेगा। अब इसका क्या प्रभाव हो सकता है? शुक्र क्योंकि महिलाओं का कारक है, शुक्र क्योंकि अ, ऐसे व्यक्ति विशेष को रिप्रेजेंट करता है जिसका आर्थिक स्थिति बहुत अच्छी हो, ऐसा कोई व्यक्ति आपके जीवन में अच्छी खबर ला सकता है या वहाँ से आपको सहयोग मिल सकता है। तो अगर आपका, आपकी कोई कलीग या आपकी कोई सीनियर फीमेल है और you know positivity की तरफ कोई बात चल रही थी, कुछ प्रमोशन या अप्रेजल की बात चल रही थी, तो थोड़ा ध्यान रखिएगा। इस अवधि में यदि प्रयास करेंगे तो उसका परिणाम शुभ मिलता दिख रहा है।
परीक्षा के लिए ये उत्तम समय है। कारण ये है कि जो छठे भाव का स्वामी है वो दशम भाव में चल रहा है, तो छठे का स्वामी जब दशम में चलता है तो इंटरव्यू वगैरह क्रैक करने में और how should I से किसी भी तरह की परीक्षाओं में, लिखित परीक्षा हो या मौखिक परीक्षा हो, उसमें लाभ मिलने के योग बनते हैं। तो वो एक अच्छी चीज़ इस टाइम पर हो रही है। आर्थिक उन्नति के योग है, धन भाव का स्वामी धन भाव में है ही, और ऐसे में छठे का स्वामी दशम में आना, त्रिकोण में आना आ, आ, छठे से, वो ये दिखाता है कि आर्थिक रूप से इस समय संपन्नता बनी रहेगी। आगे बात करते हैं, अब जानते हैं मकर लग्न के बारे में। मकर लग्न के जातकों के लिए नवमेश दशमेश का राशि परिवर्तन होने जा रहा है, जो कि बहुत अच्छा योग माना जाता है। यहाँ पर भी वही प्रभाव देता दिख रहा है। सूर्य बुध जितना समय तक दूर रहेंगे उतने समय तक इसका प्रभाव बहुत ज़्यादा मिलेगा। इस समय पर बड़े निर्णय ले सकते हैं। अगर कोई डिसीजन आपने लेना था जो आपने होल्ड पे डाला हुआ था, तो ये गोचर आपके लिए फेवरेबल है उस निर्णय को लेने के लिए। साथ ही साथ सूर्य बुध की दशम भाव में युति कार्य क्षेत्र में भी बेहतर होने के योग दिखाता है, नौकरी मिलने के योग दिखाता है। नौकरी हालांकि आपके लायक ना हो उसकी भी पूरी संभावना है कि मैं कहूँ आपको आपके मुताबिक काम मिलेगा, नहीं, आपको अगर हल्का काम भी मिल जाता है तो इस अवधि में उसके योग भी प्रबल हैं। ध्यान रखिएगा, अगर जॉब ढूंढ रहे हैं तो फ़ायदा रहेगा। अति आत्मविश्वास से बचे इस अवधि में। बहुत ज़्यादा सुपीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स में आके, कॉन्फिडेंस में आके कोई ऐसा निर्णय ना ले जो आपको आपकी लाइफ में आगे परेशान कर सकता है, क्योंकि उसके पूरे पूरे योग अभी हैं। इस अवधि में गलत निर्णय नहीं लेना है और किसी की अवमानना नहीं करनी है। अपमान करने से बचना इस अवधि में आपके लिए बेहतर रहेगा। कुंभ राशि के बारे में जानते हैं। कुंभ लग्न के लिए आठवें और नौवें घर का राशि परिवर्तन है और लग्न का स्वामी बारहवें में चल रहा है, भाग्य का स्वामी अष्टम में चल रहा है। दिखने में तो बुरा लगता है, लेकिन यहाँ पर कुछ चीज़ें बहुत अच्छी हैं, जैसे नवम का अष्टम में आना और लग्नाधिपति का द्वादश में जाना, ये दिखाता है कि आध्यात्म और ज्योतिष से अगर में आपकी अगर रुचि है तो इस समय उसका फ़ायदा मिलेगा। इस समय उसको रिवाइव कीजिए, रिवाइज कीजिए, ज़्यादा समझने का प्रयास कीजिए, आपको एडवांटेज रहेगी। आ, माता की तबीयत का ध्यान रखिए, क्योंकि चौथे भाव में शुक्र राहु बैठा है, चौथे का स्वामी शुक्र नीच का हो गया अष्टम भाव में, तो थोड़ा ध्यान रखने की आवश्यकता है कि मदर की हेल्थ ज़्यादा ना बिगड़े, उनकी तबीयत का ध्यान रखना है। सम्मानित होने के योग है। देखिए, लोग ना ये सोचते हैं कि जहाँ छः आठ बारह में प्लैनेट चले गए वहाँ पे स्थिति खराब हो गई, ऐसा नहीं है।
अष्टम भाव में लगन से अष्टम में भी और चंद्रमा से भी अष्टम में जब शुक्र का गोचर होता है तो इसे विशेष लाभकारी माना जाता है। आप इसको दिमाग में रखिएगा, आपको आगे समझने में आसानी रहेगी। जब कभी भी शुक्र का गोचर का कोई भी कंटेंट पढ़ें, देखें या समझने की कोशिश करें तो जो आपकी राशि है उससे छठे, सातवें, दसवें इन तीन घरों में शुक्र का गोचर अच्छा नहीं माना गया। इसके अलावा बाकी घरों में कुछ ना कुछ फ़ायदा वो लेकर ही आता है। इस बारे में जब अभी राशिफल के ऊपर हम यू नो दोबारा आएंगे कि 12 राशियों पर इस गोचर का क्या असर होने वाला है, तब इसको कवर करेंगे। तो अभी तो ये समझिए कि ये आपको सम्मान दिलाने के लिए अच्छा है, क्योंकि लग्न का स्वामी 12वें घर में स्वराशि का है, लाभ भाव में लाभेश स्वराशि का है, तो इसको इसका जितना फ़ायदा उठाया जा सके उतना उठाने की प्रयास रखिए करिएगा। इसके बाद मीन लग्न की बात करते हैं। मीन लग्न में सप्तम में शुक्र नीच का आया है और उसका अष्टमेश से राशि परिवर्तन। सप्तम में भी नीच का ग्रह है, अष्टम में भी नीच का ग्रह है। ओवरऑल बाकी वैसे कुंडली अच्छी है, आजकल ग्रहों की स्थिति ठीक होती जा रही है। तो अर्थ प्राप्ति के योग है। अर्थ प्राप्ति के योग होने का ये भी कारण है कि धनाधिपति लग्न में चल रहा है और उसके ऊपर धन कारक या विलासिता के कारक शुक्र की दृष्टि, जो कि एक अच्छा योग है। मेहनत रंग लाएगी। इस समय किए गए प्रयास आपके सफल होने के योग है, तो थोड़ा एफर्ट बढ़ा दीजिए और उस एफर्ट पे काम करते रहिए, आपको आगे चल के फ़ायदा होने का योग। ससुराल से संबंध, इसका थोड़ा विशेष ध्यान रखिएगा, क्योंकि इस अवधि में जो ससुराल का जो पक्ष है या ससुराल वालों के साथ जो आपके संबंध है उसमें थोड़ी खटास आ सकती है। कारण ये है कि मेरी कुंडली में सप्तमाधिपति अष्टम में और अष्टमाधिपति सप्तम में है, दोनों जगह नीच ग्रहों का प्रभाव है। शुक्र मेरे लग्नाधिपति का मित्र भी नहीं है कुछ खास। ऐसी स्थिति में एक सम्माननीय दूरी बनाते हुए, या यूँ कहें कि पूरा आदर देते हुए, लेकिन बहुत ज़्यादा उनको इतना करीब ना आने दे कि वो आपको ठेस पहुंचा सके। अगर इस दूरी का ख्याल रखते हैं तो और कोई परेशानी नहीं है, कुंडली आपकी अभी अच्छी चल रही है। तो ये 12 लग्नों पर इस नीच शुक्र का क्या प्रभाव होने वाला है वो है, इसको आप देखिएगा और बताइएगा कितना आपको समझ में आया। और राशियों पर इसका क्या असर होगा उसके लिए एक अलग वीडियो हम बनाएंगे, क्योंकि राशि का जो तरीका है वो लग्न से भिन्न होता है। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो। यदि आप ऐसे और वीडियो देखना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि गोचर पर आपको वीडियो पसंद है कि नहीं। ज्योतिष संबंधित और जानकारी के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं अगली बार किसी और विषय के साथ। जय श्री राम। शुक्र और आपके वैवाहिक जीवन पर उसका प्रभाव यदि इस बारे में जानना चाहते हैं तो ऊपर दिए गए इस वीडियो पर क्लिक करें, अन्यथा हमारे लेटेस्ट वीडियो के लिए आप नीचे क्लिक कर सकते हैं।